हेलो बच्चों, welcome to learn and fun. और Chemistry का आज हम लोग यहाँ बच्चों से Reaction लेने आए हैं कि एग्ज़ाम कैसा था, एग्ज़ाम का लेवल कैसा था, क्योंकि बहुत अच्छे से LearnandFun पर आप लोगों को Chemistry पढ़ाई गई थी। उसके बाद बेटा अगर मैं बात करूँ अगले एग्ज़ाम की, तो अगला एग्ज़ाम है Physics, और Physics के एग्ज़ाम में बहुत बढ़िया तरीके से हम लोग तैयारी करने वाले हैं पूरे Physics की आज शाम छः बजे से। तो हम बच्चों का स्टूडेंट Reaction लेने के लिए आए हुए हैं। Chemistry का एग्ज़ाम आज इनका हो गया है, तो पूछते हैं चलिए इनसे कैसा हुआ Chemistry का एग्ज़ाम और लेवल जानते हैं, डिफ़िकल्टी लेवल क्या था। तो आपका नाम क्या है?
मेरा नाम आदित्य भाटोटिया है। मतलब Chemistry का एग्ज़ाम मतलब बहुत इजी था। मतलब मैं मेरा एग्ज़ाम टू आवर्स फिफ्टीन मिनट्स में हो गया था।
ओके, तो बाकी का टाइम क्या कर रहे थे फिर?
बाकी के टाइम में मतलब जैसे अब बोर्ड का एग्ज़ाम है तो ढंग से उसमें मतलब लाइंस बनाई हर एक क्वेश्चन के बाद और वैसे।
क्रॉस चेक किया पेपर? हम्म, अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है। तो कितने मार्क्स एक्सपेक्ट कर रहे हो आप इसमें?
लाइक सेवेंटी मार्क्स का है तो sixty plus.
Sixty plus. Okay, are you preparing for JEE और NEET और something?
No.
Not preparing. फिर आगे आ, क्या करना चाहते हो ट्वेल्थ के बाद?
ट्वेल्थ के बाद मतलब बोर्ड के बेसिस पे मतलब डीयू वगैरह में admission.
Okay okay, thank you so much. कैसा हुआ आपका Chemistry का paper?
Chemistry paper was moderate. It went pretty good. Like it wasn't that hard, but not that easy.
Okay okay okay, तो डुएबल था थ्री आवर्स में या लेंदी था?
नहीं, लेंदी बहुत था. I had to, for one of the numericals, I had to fill in the formulas and then leave the calculation at the end, but I couldn't finish the calculation.
Okay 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 okay, तो आ, आप जेई या NEET के लिए कुछ तैयारी कर रहे हैं?
I am preparing for NEET.
NEET, okay okay okay, चलो thank you so much.
Thank you.
अरे रुको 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 भाई रुको, अभी आप लोगों का Chemistry का एग्ज़ाम तो हो गया है, लेकिन Physics का एग्ज़ाम जो आ रहा है उसमें कैसे आपको मैक्सिमम नंबर लेके आने हैं ये बात बताने जा रहा हूँ। इसी चैनल पर अपनी क्लासेस होने वाली है Physics की, कंप्लीट Physics हम लोग पढ़ेंगे, उसके अलावा सैंपल पेपर डिस्कस करेंगे, टॉप एमसीक्यूज करेंगे, टॉप प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। तो देखो बेटा शेड्यूल देख लो सभी के सभी बच्चे फटाफट फटाफट से कि किस डेट को किस समय और क्या-क्या टॉपिक अपन लोग पढ़ने वाले हैं। ध्यान रहे बेटा, अट्ठाईस तारीख को, अट्ठाईस फरवरी को Chemistry का एग्जाम हो जाएगा। शाम को छह बजे से अपन लोग क्या करेंगे बेटा, शाम को छह बजे से रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स खत्म करेंगे। सबसे पहले सबसे भारी चैप्टर जो है जिसका किसी के साथ लिंक भी नहीं है, इंडिपेंडेंट चैप्टर है बेटा, ray optics and wave optics. इसमें आपको किसी और चैप्टर की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हम रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स को सबसे पहले खत्म करेंगे ताकि हमारा मेजर प्रोपोर्शन और सबसे बड़ा प्रोपोर्शन ऑलरेडी कवर हो जाए। पूरा एकदम स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर with theory and numerical with concept इसको डिस्कस करेंगे, राइट। लंबी क्लासेस होंगी थोड़ी, तो जिन बच्चों की बहुत अच्छी तैयारी नहीं है उनके लिए तो बेटा एकदम डेफिनेट अटेंडेड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है, ठीक है। एक मार्च को अपन लोग सुबह दस बजे, सुबह दस बजे से तैयारी स्टार्ट करेंगे। चैप्टर वन टू थ्री, बुक वन का chapter one two three, electric charges and field, electric potential and capacitance और करंट इलेक्ट्रिसिटी, तीनों चैप्टर पढ़ेंगे। उसके बाद आप उन तीनों चैप्टर को रिवाइज करेंगे बेटा, है ना, अपने थोड़ा टाइम लेंगे उनको पढ़ के।
शाम को छह बजे अपन फिर मिलेंगे और शाम को छह बजे अपन लोग dual nature of radiation and matter की चर्चा करेंगे। दो चैप्टर और हमारे फिनिश हो जाएंगे, राइट। तो एक तारीख को हमारे पांच चैप्टर हो जाएंगे बेसिकली, और चार चैप्टर हो जाएंगे, dual nature of radiation and matter हो जाएगा और साथ में चैप्टर वन टू थ्री हो जाएगा, राइट। बुक वन और बुक टू को हम पैरेलली लेके चलेंगे। दो मार्च की अगर मैं बात करूं बेटा, तो दो मार्च को सुबह दस बजे हम chapter four five magnetism and matter और साथ में मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, और शाम को छह बजे बेटा अपन लोग एटम्स एंड न्यूक्लियर, दो छोटे छोटे चैप्टर इनको खत्म करेंगे। तीन मार्च को सुबह दस बजे चैप्टर सिक्स सेवन अल्टरनेटिंग करंट और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, और शाम को छह बजे बेटा मोस्ट रिपीटेड डेरिवेशन, एक ही क्लास में सारे डेरिवेशन आप लोगों को करवा दिए जाएंगे पूरी Physics के, राइट। चार मार्च का, चार मार्च का थोड़ा सा शेड्यूल देख लीजिए बेटा। दस बजे सुबह सैंपल पेपर डिस्कस करेंगे, लगभग, अ, दो घंटे का अपना सैंपल पेपर का डिस्कशन रहेगा। उसके बाद आप रिवाइज कर सकते हो। तीन बजे आपको सेमीकंडक्टर बिल्कुल एकदम वन शॉट मिलेगा, एंड then शाम को छह बजे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। ये दोनों चैप्टर बहुत छोटे हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सवाल पक्के आते हैं इन चैप्टर से। पांच मार्च को सुबह बेटा दस बजे हम लोग टॉप टू हंड्रेड क्वेश्चंस का पार्ट वन करेंगे और छह बजे शाम को पार्ट टू करेंगे। सुबह सौ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, शाम को सौ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ताकि पेपर के लिए जो भी हमने तैयारी करी है उस तैयारी का एप्लीकेशन हम पेपर से पहले ही चेक कर लें। और छह मार्च को बेटा अपन लोग डेफिनेटली, डेफिनेटली एग्जाम जो है उसे फोड़ देंगे, मतलब बहुत अच्छा एग्जाम आप लोग दे के आओगे। इस, इस बात का मुझे भरोसा है, आप लोगों पे इतना भरोसा है मुझे कि जो तैयारी हमने, आ, आ, प्लान की है, जो स्ट्रेटजी हमने बनाई, स्ट्रेटजी के, आ, अगर आप तहत चलोगे तो सारी की सारी चैप्टर्स आपके कवर हो जाएंगे, न्यूमेरिकल्स कवर हो जाएंगे, डेरिवेशंस कवर हो जाएंगे, पूरी कॉन्सेप्ट्स कवर हो जाएंगे, तो कुछ बचेगा नहीं। तो बेटा मिलते हैं आप सभी लोगों से अट्ठाईस तारीख को शाम को छह बजे, और छह बजे से करते हैं तैयारी, अ, शुरू अपने Physics के एग्जाम की, और देखते हैं बेटा कि कितने अच्छे मार्क्स हैं हम लोग इस तैयारी के थ्रू लेके आ सकते हैं। डेफिनेटली मुझे भरोसा है कि पूरे नंबर आप लोग इस तैयारी के थ्रू लेके आ पाओगे। आपका नाम क्या है?
दिव्यांश।
ओके दिव्यांश, Chemistry का पेपर आपका कैसा हुआ पहले तो ये बताएं।
अच्छा हुआ, डूएबल था, इट वाज नॉट ट्रिकी था थोड़ा बट सेंसिबल था, इट वाज अच्छा हुआ।
ओके ओके, तो, अ, ज़्यादा पोर्शन किस, अ, चैप्टर से आपको दिखा इस पूरे पेपर में?
ऑर्गेनिक काफ़ी अच्छा, बहुत अच्छा परसेंटेज था ऑर्गेनिक में, एंड डी ब्लॉक के अच्छे क्वेश्चन थे काफ़ी।
ओके ओके, तो मतलब ओवरऑल पेपर बहुत अच्छा चला गया। बाकी बच्चे भी यही बोल रहे हैं कि पेपर जो था ईजी आ रहा था। Are you preparing for JEE और NEET?
जी।
जेई, ओके, तो बहुत अच्छी बात है, ऑल द बेस्ट आपके प्रिपरेशन के लिए। Physics आपका अच्छा हो ऐसी हम कामना करते हैं। आपका नाम क्या है?
आयुष रस्तोगी।
ओके आयुष, आपका एग्जाम कैसा हुआ Chemistry का?
मेरा बहुत अच्छा हुआ।
ओके, डिफिकल्टी लेवल क्या था एग्जाम का?
मीडियम था, मतलब कुछ मुश्किल थे, कुछ इजी थे।
ओके ओके ओके, तीन घंटे में होने वाला एग्जाम था, मतलब डुएबल था?
हाँ। अरे मेरे तो डेढ़ घंटे में हो गया। मैं तो इतनी जल्दी वे मैं वही कर रहा था वही।
अच्छा ठीक है, काफ़ी मिक्सचर रिएक्शन है। अभी थोड़ी देर पहले हमने किसी से पूछा था, वो बोल रहे थे कि, आ, आ, लगभग तीन घंटे उनको लगे and, uh, she had to leave some numericals also.
नहीं, मेरे तो न्यूमेरिकल्स बहुत जल्दी हो गए।
ठीक है, so maybe you are preparing for JEE और NEET समथिंग, राइट?
हाँ हाँ।
जेई के लिए प्रिपेयर कर रहे हो।
यस।
ओके चलो, all the best for Physics also.
Thank you.
तो बच्चों आपने देखा बहुत सारे बच्चों के रिएक्शन, किसी को लगा कि पेपर मॉडरेट है, किसी को बहुत ईजी लगा, कोई एक घंटे में करके बैठ गया, कोई डेढ़ घंटे में करके बैठ गया, किसी को तीन घंटे लगे पूरा पेपर करने में, ठीक है। और ये डिपेंड करता है आपकी तैयारी पे कि आपकी तैयारी किस लेवल की है, राइट। तो बहुत अच्छे से तैयारी करो आने वाले एग्जाम की Physics की, आज शाम छः बजे से LearnandFun पर।